हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम लोग 27 जनवरी 2023 का जो साइंस का पेपर हुआ था मैथ और साइंस का, उसके साइंस के क्वेश्चन को हम लोग करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, सही कथन को आपको क्या करना है, पहचान करना है, ठीक है। पहला जो है कथन यही है, पहला स्टेटमेंट दिया है, किसी परिपथ से बहते हुए आवेश खर्च हो जाते हैं। तो देखिए किसी भी तार से जब आवेश बहेगा, चार्ज फ्लो करेगा, तो खर्च कहाँ से होगा? जब तक हम कोई इंस्ट्रूमेंट, कोई डिवाइस नहीं जोड़ेंगे तब तक वो खर्च नहीं होगा। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। ये क्वेश्चन कल जो कराए थे ना, उसी का बहुत सारा रिपीटेड क्वेश्चन इसमें होगा, देखिएगा। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। दूसरा है, परिपथ में आवेश बहुत उच्च गति से बहता है। कल आपको बताए थे कि चार्ज जो फ्लो होता है सर्किट में हाई स्पीड से तो होता है, लेकिन सर्किट कैसा होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए। तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। सेकेंड स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तीसरा है, प्रकाश का बल्ब गतिमान आवेश की विद्युतीय ऊर्जा को ऊर्जा के अन्य रूपों में रूपांतरित कर देता है। मतलब बल्ब जो होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, ठीक है, किसमें बदल देता है, दूसरे एनर्जी के फॉर्म में बदल देता है। सही बात है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होता है लाइट एनर्जी में बदलेगा, हीट एनर्जी में बदलेगा, अलग अलग फॉर्म में बदलता है, ठीक है, लाइट। तो ये सही हो गया। डी है, तारों के अंदर आवेश वाहक मात्रा तारों के परमाणुओं से निहित इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो देखिए इसीलिए हिंदी वालों को भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, हिंदी मीडियम के जो भी स्टूडेंट, थोड़ा इंग्लिश को भी रीड कीजिए, क्या यहाँ पे हिंदी से क्लियर नहीं हो पाएगा, तो आपको इंग्लिश थोड़ा रीड करना पड़ेगा। देखिए the charge carries in wires, wires में जो चार्ज जा रहा है, simply the electrons possessed by the atoms, atoms का जो इलेक्ट्रॉन होता है वही होता है, that make of the wire. सही बात है। तो वायर्स में क्या होता है, वायर्स में होता है एटम, और एटम के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये क्या है, सही बात है, और इसी से पूरा चार्ज बनता है, ठीक है। यहाँ से आपका क्लियर नहीं हो पाएगा, क्या कि तारों के अंदर जो यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है, अंदर आवेश वाहक मात्रक, तो इसको समझने के लिए आपको थोड़ा इंग्लिश भी देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सी और डी सही हो जाएगा, मतलब तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसलिए जहाँ पे कंफ्यूजन हो, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी को मिला के पढ़ेगा तो ज़्यादा बात आपको क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन कल कराए थे उसी पे बेस्ड है। देखिए दो मिरर है, एक मिरर है ए और एक मिरर है बी, ठीक है। एक रे ऑफ लाइट है, एक लाइट है जो ए से टकराता है और रिफ्लेक्ट होता है, फिर बी पे आता है, फिर रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है। तो कितना एंगल बनाता है, बोलता है बीस डिग्री बनाता है। कितना बनाता है, बीस डिग्री। तो ये जब आता है बीस डिग्री बनाता है, तो जैसे ही बीस डिग्री बोलेगा, इसके साथ बोलेगा कितना एंगल रिफ्लेक्शन के साथ बनाएगा, तो सीधा नब्बे में से बीस घटा लीजिए, देख लीजिए इसे, ये बीस हो गया, तो ये भी क्या होगा, बीस होगा। तो इंसिडेंट रे बीस है और इमर्जिंग रे या रिफ्लेक्टेड रे जो है वो भी कितना है, बीस है। अब ये पूरा हो गया चालीस, तो ये पूरा आपका कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस। एक सौ चालीस में नॉर्मल के साथ ये कितना बनेगा, सत्तर, और ये भी कितना बनेगा, सत्तर। तो ये वाला जो एंगल है, रिफ्लेक्टेड एंगल जो है इस मिरर से, बी मिरर से, वो कितना हो जाएगा, सत्तर। तो सीधा आंसर हो जाएगा वन ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गर्मियों में पिघलने से रोकने के लिए आप एक आइसक्रीम के डब्बे को किस वस्तु से लपटेंगे? ये आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। गर्मी हो या ठंडा हो, बर्फ को पिघलने से अगर बचाना है तो उसके डब्बे को हम लोग किससे ढकेंगे, कंबल से ढकेंगे। क्या कंबल जो होता है, ठीक है, वो हीट को आने नहीं देगा, जिससे वो जो बर्फ है वो पिघलेगा नहीं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, when we place ice on water it floats, मतलब कहने का मतलब है जब हम आइस में बर्फ को डालते हैं तो ये क्या होता है, तैरने लगता है, डूबता नहीं है। जबकि अगला क्वेश्चन कर रहा है इसी में, मोम के लिक्विड में, वैक्स लिक्विड में, मोम का अगर लिक्विड में अगर आप मोम के सॉलिड को डालते हैं तो ये डूब जाता है, यहाँ पे क्या होगा, डूब जाएगा। जबकि यहाँ पे आइस जो है वो क्या कर रहा है, फ्लोट कर रहा है, तैर रहा है, ठीक है। ऐसा क्यों? तो देखिए जो तैरेगा उसका डेंसिटी क्या होगा, कम होगा, और जो डूब जाएगा उसका डेंसिटी क्या होगा, ज़्यादा होगा। क्लियर है। तो आइस वाला जो केस होता है ना, ये एक्सेप्शन होता है। आइस जब बनता है तो उसके अंदर जो होता है छोटा छोटा पोर होता है जिसमें हवा होता है, जिसके कारण उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है, और वॉल्यूम बढ़ने के कारण डेंसिटी जो होता है वो क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। तो देखिए डेंसिटी बराबर क्या होता है, मास अपन वॉल्यूम, ठीक है। तो पानी का जो पानी जैसे ही आइस में बदलेगा तो उसमें छोटा छोटा पोर रहता है अंदर, वॉल्यूम जिससे बढ़ जाता है, उसमें एयर रहता है, वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ठीक है। वॉल्यूम बढ़ने के कारण क्या होता है, वॉल्यूम बढ़ने के कारण डेंसिटी जो होता है कम होता है, तो आइस का डेंसिटी पानी से क्या होता है, कम होता है, इसीलिए आइस जो होता है तैरता है। तो ये कुछ अपवाद में है, ये आपका एक्सेप्शन हो गया। जनरली याद रखिएगा लिक्विड जब सॉलिड बनेगा तो याद रखिएगा सॉलिड का डेंसिटी हमेशा क्या होगा, ज़्यादा होगा किसकी तुलना में, लिक्विड की तुलना में। लेकिन वाटर के केस में और आइस के केस में उल्टा होता है, ठीक है। तो बोल रहा है floating of ice on water is an anomaly. Anomaly मतलब होता है एक्सेप्शन। जो आइस फ्लोट कर रहा है वाटर में, क्या ये एक्सेप्शन है, अपवाद है, सही बात है। Sinking of solid wax is an anomaly, जो सॉलिड वैक्स है वो डूब गया, क्या ये अपवाद है? नहीं, अपवाद नहीं है। क्या है कि जब सॉलिड होगा उसका डेंसिटी ज़्यादा होगा, डेंसिटी ज़्यादा होगा तो वो लिक्विड में क्या होगा, डूब जाएगा। Density of ice is less than water, ice का डेंसिटी वाटर से कम होता है, सही बात है। Density of solid wax in less than liquid wax, जो सॉलिड वैक्स है उसका डेंसिटी लिक्विड वैक्स से कम होता है, नहीं ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो ए और सी स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो डेंसिटी पे देख रहे हैं, हर एक एथी में डेंसिटी पे क्वेश्चन पूछा है और बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा उसमें आपको सोचना है। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, सही स्टेटमेंट आपको चुनना है। बल किसी वस्तु पर कार्य कर सकता है चाहे वो संपर्क में हो या ना हो, सही बात है। जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स है, गुरुत्वाकर्षण बल है, किसी भी चीज़ को खींचता है, उसमें कॉन्टेक्ट नहीं है फिर भी उसको खींच रहा है। और बहुत सारा फोर्स है जो कॉन्टेक्ट वाला होता है, ठीक है, जैसे फ्रिक्शन फोर्स है, कोई बाहरी फोर्स लगा रहा है कोई सरफेस पे कोई, ठीक है, यहाँ पे कोई वस्तु है, ऑब्जेक्ट है, इसको अगर फोर्स देंगे तो क्या हो गया, कॉन्टेक्ट फोर्स हो गया। लेकिन इसको अर्थ जब खींचेगा उसको क्या बोलेंगे, नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स। तो फोर्स जो होता है कॉन्टेक्ट या नॉन कॉन्टेक्ट दोनों हो सकता है। तो पहला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दूसरा है पृथ्वी का गलित धात्विक क्रोड जो केंद्र होता है, ठीक है, जिसको हम लोग क्रोड बोलते हैं, चुंबकीय क्षेत्र का उद्गम होता है, वहीं से जो होता है मैग्नेटिक फील्ड ओरिजिन होता है, ये भी बात क्या है, सही है। अगला है गुरुत्वाकर्षण बल सर्वाधिक शक्तिशाली बलों में से एक है, गलत बात है। गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है उतना मजबूत बल नहीं होता है। अगला है नाभिकीय बल, तो नाभिकीय बल याद रखिएगा बहुत ही स्ट्रांग होता है। और यहाँ पे बोला है ये जो होता है कमजोर मौलिक बल है, ये क्या हो जाएगा, गलत, दोनों उल्टा दे दिया। मतलब गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा, कमजोर होगा, और नाभिकीय बल जो होगा वो क्या होगा, मजबूत होगा, ठीक है। तो पहला और सेकंड स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही। तो ए और बी क्या हो जाएगा, सही स्टेटमेंट हो जाएगा। तो आपका कौन आंसर सही हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा की कलाओं के संदर्भ में सही कथनों की पहचान करना है, ठीक है। पहला है, हम चंद्रमा का केवल वह भाग देखते हैं जिससे सूर्य का प्रकाश हमारी ओर परावर्तित होता है, सही बात है। जितना परावर्तित होगा चंद्रमा से सूर्य की रोशनी उतना ही हम देख पाएंगे, जितना मून से रिफ्लेक्टेड रे होगा सन से उतना ही हम पोर्शन देख पाते हैं, किसका, चंद्रमा का। तो ये बात क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ए कौन सही है, ये, ये और ये। अब अगला स्टेटमेंट पढ़िए, जब भी मोर देन वन ऑप्शन आए पहले एक एक करके चुनते जाइए, तब सही आंसर तक आप पहुंचिएगा, ठीक है। अगला है, चंद्रमा पृथ्वी का परिक्रमण करता है तथा पृथ्वी उस पर पड़ने वाले सूर्य के प्रकाश को अवरोध कर देता है, जिसके परिणाम स्वरूप कलाएं बनती है, ठीक है। कहने का मतलब है मून जो होता है रिवॉल्व करता है अर्थ के चारों तरफ, सही बात है। द अर्थ ब्लॉक्स रोक देता है sunlight falling on it which results in phases, जिसके कारण मून का अलग अलग रूप हम लोग को दिखता है। सन जो होता है, जो लाइट पड़ता है, ठीक है, सन का जो लाइट पड़ता है मून पे, उसको अर्थ रोक देता है, जिसके कारण मून का अलग अलग फेज दिखता है। क्या ये इसी के कारण होता है? नहीं, तो सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, गलत है। अगला है, phase of moon are cause due to varying velocity of moon around the earth. जो मून का अलग अलग जो फेज दिखता है, अलग अलग जो साइज दिखता है, वो किसके कारण है? मून का जो वेलोसिटी है, ठीक है, वो वेरी कर रहा है उसके वजह से नहीं, ये भी बात क्या हो गया, गलत हो गया, उसकी वजह से नहीं होता है, ठीक है। अगला है, पृथ्वी से देखने वाला चंद्रमा का प्रदीप भाग नौ चंद्र के दिन के बाद बढ़ने लगता है। The size of illuminated part, जो पार्ट ग्लो कर रहा है, ठीक है, ऑफ मून विजिबल फ्रॉम, वो विजिबल होता है कब, जब earth increases after new moon day, new moon day के बाद जब वो बढ़ने लगता है तब ये दिखता है, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ए और डी सही हो जाएगा, ठीक है, और बी और सी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो सही चुनना है यहाँ पे, तो पहला स्टेटमेंट जो है ए और डी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, identify the correct statement. Correct statement को आपको क्या करना है, पहचानना है। बोला है frequency is express in decibel, frequency को डेसिबल में मतलब आवृत्ति को डेसिबल में दर्शाया जाता है, गलत है। फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या होता है, हर्ट्ज होता है, क्या होता है, हर्ट्ज, ठीक है। और हर्ट्ज का मतलब होता है साइकिल पर सेकेंड, ठीक है, या इसी को आप बोल सकते हैं वाइब्रेशन या ओसिलेशन, ओसिलेशन पर सेकेंड, ठीक है। और हर्ट्ज का मतलब होता है पर सेकेंड। तो पहला गलत हो गया। वन हर्ट्ज बराबर है एक दोलन प्रति सेकेंड के, सही बात है। One hertz is one oscillation per second या वन साइकिल पर सेकेंड। अगला है तीसरा, आयाम दर्शाया जाता है हर्ट्ज के प्रति सेकेंड में, गलत बात है। आयाम क्या होता है, जब एक वेव ऐसे ट्रेवल करता है तो ये जो ऊंचाई होता है इसी को हम लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड, और इसी को हिंदी में हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, आयाम बोलते हैं। यह जो होता है ऊंचाई होता है, मतलब लेंथ होता है, क्या होता है, लेंथ, लंबाई होता है, और इसको हम लोग मापते हैं मीटर में, ठीक है। तो दूसरा भी क्या हो गया, तीसरा भी गलत हो गया। अगला है एक डेसिबल बराबर होता है सौ कंपन प्रति सेकंड के, गलत बात है, क्योंकि डेसिबल जो होता है, डेसिबल याद रखिएगा, डेसिबल, ठीक है, डेसिबल जो होता है यह इंटेंसिटी को मापता है, साउंड के इंटेंसिटी को, ठीक है, साउंड के इंटेंसिटी को, इंटेंसिटी को हिंदी में हम लोग बोलते हैं तीव्रता को, ठीक है।
तो कौन ऑप्शन सही हो जाएगा आपका? दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, बाकी सब गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following sets comprises physical change. Physical change आपको चुनना है। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं, फिर से देख लीजिए। यहाँ पे देखिएगा, हम सीधा यहाँ पे लास्ट वाला बता देते हैं। ये क्वेश्चन कल ही हम लोग किए थे। लोहे पर जंग लगना, ये आपका केमिकल चेंज हो गया। कागज का जलना, किसी भी चीज़ का जलना केमिकल चेंज हो गया। और भोजन का पकना, भोजन का पकना या पचना, ठीक है, दोनों क्या होता है? केमिकल चेंज होता है। तो यह एक ऐसा सेट है जिसमें तीनों क्या है? केमिकल चेंज है। बाकी तीनों में देखिएगा तो कुछ केमिकल होगा, कुछ फिजिकल होगा। जैसे जलना केमिकल हो गया, टूटना फिजिकल हो गया, तेल का उबलना फिजिकल हो गया, कॉपर सल्फेट का पानी में घुलना केमिकल हो गया, भोजन का पचना, ठीक है, केमिकल हो गया, लेकिन कागज को काटना ये फिजिकल हो गया, ठीक है। तो तीनों आपको चुनना था फिजिकल वाला, ठीक है। तो तीनों फिजिकल वाला, ये तीनों हो गया केमिकल वाला, ठीक है, केमिकल, और आपको चुनना है तीनों फिजिकल। अगला देखिए, अंडे का टूटना, नमक वाले पानी का उबलना, उबलना या टूटना, स्याही को पानी में मिलाना, ये तीनों क्या हो गया? फिजिकल हो गया। इसी तरह क्वेश्चन कल हम लोग देखे थे जहाँ पे केमिकल पूछ रहा था, यहाँ पे क्या पूछ रहा है? फिजिकल। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। दोनों का ऑप्शन सेम था, यहाँ पे फिजिकल पूछ रहा है, वहाँ पे केमिकल पूछ रहा था, ठीक है। तो कौन ऑप्शन सही हो जाएगा? तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर केमिकल बोलता तो चौथा ऑप्शन सही होता, और फिजिकल बोला है, भौतिक परिवर्तन बोला है, तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, एक प्रयोग में दो रंगहीन विलयन लिया जाता है, कल ही आपको बताए थे, एक है एक्स विलयन, एक है वाई, ठीक है। उसमें टर्मरिक मिलाया जाता है, हल्दी को मिलाया जाता है। हल्दी को मिलाने पर ये जो होता है येलो हो जाता है, तो हल्दी येलो है और येलो रहता है, इसका मतलब ये क्या हो गया? एसिड हो गया। और वाई जो है रेड हो जाता है, कल ही क्वेश्चन कराते हैं, रेड हो जाता है मतलब ये क्या है? बेस। तो वाई हो गया बेस और एक्स हो गया आपका एसिड, तो वाई हो गया बेस और एक्स हो गया एसिड, तो ये आपका तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, स्टेटमेंट को पढ़ना है और आपको बताना है जो स्टेटमेंट का मतलब एसर्शन का रीजन जो है सही है कि नहीं है, ठीक है। कह रहा है साल्ट इडिबल ऑयल, जो ऑयल हम लोग पीते हैं खाते हैं, साल्ट जो हम लोग खाते हैं, विनेगर, शुगर, ये जो होता है कॉमन प्रिजर्वेटिव होता है, सही बात है, ठीक है। शुगर का भी इस्तेमाल, विनेगर का भी इस्तेमाल और कुछ ऑयल का भी इस्तेमाल और सॉल्ट का भी इस्तेमाल हम लोग करते हैं खाना को सुरक्षित रखने में, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचाने में, ठीक है। उसके बाद कह रहा है ये भोजन को सुस्वाद को बढ़ा देते हैं, मतलब फ्लेवर को बढ़ा देते हैं, तो गलत बात है, फ्लेवर से क्या लेना देना है, हम इसको खाना में मिला देते हैं ताकि उस पर बैक्टीरिया बैठे तो बैक्टीरिया क्या हो जाए, मर जाए, डेड कर जाए, ठीक है। काहे कि वहाँ पे उसका प्लाज्मोलाइसिस होता है, मतलब उसके अंदर का जो लिक्विड होता है वो बाहर निकल जाता है कॉन्सेंट्रेशन के चेंजिंग के कारण, ठीक है। तो हम लोग पढ़ेंगे कभी अगले क्लास में, लेकिन याद रखिएगा यहाँ पे फूड में फ्लेवर के लिए नहीं, हम लोग किसको डाल रहे हैं, डाल रहे हैं ताकि फूड हमारा क्या रहे, प्रिजर्व रहे। उसमें नमक मिला सकते हैं, चीनी मिला सकते हैं, ऑयल को मिलाते हैं, विनेगर को मिलाते हैं, शुगर को मिलाते हैं, सोडियम बेंजोएट आपको बताया तो उसको मिलाते हैं, ठीक है, इस सब का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे टेस्ट का कोई मतलब नहीं है, तो पहला क्या हो जाएगा सही और दूसरा क्या हो जाएगा गलत। तो तीसरा आपका मतलब समझ गया, पहला सही हो गया और दूसरा जो है रीजन जो है वो गलत हो गया, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, मैग्नीशियम को जलाया जाता है, तो देखिए मैग्नीशियम को जलाइएगा तो क्या बनेगा, एमजीओ बनेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड कौन है, ये है। उसके बाद बोलता है ये हो गया ए, ए को डाला जाता है पानी में, तो पानी में डालिएगा तो क्या बनेगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। और ये हो गया आपका बी बोलता है, तो बी क्या हो गया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो कौन ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला मैग्नीशियम ऑक्साइड पानी में डालेंगे तो बनेगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जो एक बेस होता है, और बेस क्या करेगा, ब्लू लिटमस को बदल देगा किसमें, रेड में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which among the following is not considered as green house gas. देखिए ग्रीन हाउस गैस याद रखिएगा, ग्रीन हाउस गैस जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसी के कारण अर्थ पे, ठीक है, अर्थ पे जो गर्मी है इसी के कारण गर्मी रहता है। ग्रीन हाउस गैस अगर न रहे तो अर्थ जो इतना गर्म अभी है उतना गर्म नहीं रहेगा, पूरा अर्थ जो है फ्रीज कर जाएगा, ठंडा हो जाएगा, ठीक है। तो कौन कौन होता है ग्रीन हाउस गैस, आपको ध्यान रखना है, एक तो कार्बन डाइऑक्साइड, उसके बाद नाइट्रोजन याद रखिएगा, ठीक है, उसके बाद आपको याद रखना है वाटर वेपर आएगा, ठीक है, नाइट्रोजन, उसके बाद आपको याद रखना है मीथेन, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड होगा ही, नाइट्रोजन नहीं होगा, हम गलत लिख, नाइट्रोजन नहीं होगा, वाटर वेपर होगा, मीथेन होगा, और नाइट्रोजन नहीं होता है, ठीक है। तो चुनना था कौन इसमें नहीं होता है। अगला है, अगर क्वेश्चन कह रहा है if an iron nail is put in a blue copper sulphate solution, ठीक है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन जो होता है ब्लू होता है, इसमें हम लोग डालते हैं, किसको डालते हैं, आयरन को। तो कॉपर बता चुके हैं, आयरन डिस्प्लेस कर देगा और बनाएगा F E S O four plus क्या बनाएगा, कॉपर, ठीक है। और ये जो होता है हरा हो जाता है, ठीक है, कल भी ये क्वेश्चन हम लोग किए थे। अब रीजन कह रहा है the reactivity of copper is greater than that of iron, एकदम गलत बात है। यहाँ पे किसका रिएक्टिविटी ज़्यादा है, आयरन का रिएक्टिविटी ज़्यादा है, यहाँ पे बोला कॉपर का रिएक्टिविटी ज़्यादा होता है तो गलत हो गया। तो पहला स्टेटमेंट सही है और दूसरा स्टेटमेंट जो है, जो रीजन बोला है वो क्या हो गया, गलत। तो क्या हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा, एसर्शन जो है सही है, रीजन जो है गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, non metals are essential only for some living being, ठीक है। नॉन मेटल जो होता है कुछ जीवित लोगों के लिए, मतलब कुछ लिविंग के लिए ही जरूरी होता है, जैसे हम लोग हैं, नहीं, यह जो होता है एनिमल के लिए भी जरूरी होता है, जिसमें हम लोग भी आ जाएंगे, और प्लांट के लिए भी जरूरी होता है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। Non metals are used in water purification process, water को प्यूरिफाई करने में भी नॉन मेटल का इस्तेमाल होता है, पटाखा में भी नॉन मेटल का इस्तेमाल होता है, और फर्टिलाइजर में भी नॉन मेटल का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो पहला हो जाएगा गलत, यहाँ पे क्या चुना था, गलत स्टेटमेंट को चुना था, तो सही आंसर हो जाएगा पहला, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें से आपको ट्रू स्टेटमेंट, सही स्टेटमेंट को चुनना है। तो देखिए ये क्वेश्चन कल ही हम लोग किए थे, जस्ट उसका उल्टा आ गया, ठीक है। मक्का जो है, पपीता जो है, खीरा, कुकम्बर, ठीक है, कॉर्न और पपाया जो है एक लिंगी फूल है, सही बात है। वहां पे लिखा था द्विलिंगी, तो याद रखिएगा सरसों, गुलाब और पिटूनिया जो होता है वो क्या होता है, द्विलिंगी फूल होता है, इसमें मेल और फीमेल दोनों होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा सही। अगला है अंडाशय में एक या एक से अधिक बीजांड होते हैं, सही बात है। चौथा बोला है निषेचन के पश्चात बीजांड पौधे के फल के रूप में विकसित हो जाता है, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ए और बी और सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका ए बी सी, तो दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है how do the vaccine given to protect against Covid work. ठीक है, कोविड से बचाव के लिए जो वैक्सीन हम लोग लगाए थे उसका कार्य क्या होता है। तो देखिए वैक्सीन जो होता है, वैक्सीन जो हम लोग लेते हैं वो बीमारी से लड़ता नहीं है, वो हमें एक्टिवेट करता है, हमारा जो इम्यून पावर है, जो बीमारी से लड़ने वाला जो क्षमता है उसको जगाता है, मतलब एंटीबॉडी तैयार करता है, और वही एंटीबॉडी जो होता है बीमारी से क्या होता है, लड़ता है। तो बीमारी से इनडायरेक्ट वे में, डायरेक्ट वे में हमारा बॉडी ही लड़ेगा, लेकिन उसको एक्टिवेट करने वाला कोई चीज़ चाहिए। ठीक है, तो यह क्या करेगा, हमारे शरीर में उपयुक्त प्रतिरक्षा जो होता है जिसको एंटीबॉडीज बोलेंगे, उसको क्या करता है, वो प्रोड्यूस करता है, बनाता है। तो दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, याद रखिएगा एंटीबॉडीज। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, स्टेटमेंट्स को पढ़ना है और आपको बताना है एसर्शन और रीजन दोनों में कौन सही है। ठीक है, पत्तियों में जो मांड होता है, स्टार्च होता है, इसका उपस्थिति बताता है, क्या बताता है, फोटो फोटोसिंथेसिस बताता है, संश्लेषण बताता है, प्रकाश संश्लेषण, सही बात है। तो प्रकाश संश्लेषण से क्या बनता है भाई, कार्बोहाइड्रेट बनता है, और कार्बोहाइड्रेट जो होता है पत्ता में जमा हो जाता है, किसके फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में, मंड के फॉर्म में। ठीक है, उसका रीजन कह रहा है प्रकाश संश्लेषण के दौरान बनने वाला जो कार्बोहाइड्रेट है लास्टली वह किस में जमा हो जाता है, मंड में जमा हो जाता है, स्टार्च में जमा हो जाता है, उसमें चेंज हो जाता है और पत्ता में रहता है, सही बात है। तो पहला सही है और दूसरा भी सही है और दूसरा इसका रीजन है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट सही हो जाएगा, कथन तथा कारण दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है which of the following statements about cell is correct. Cell के बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सही है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आपको रिलैक्स होकर एक एक को देखना पड़ेगा। कह रहा है माइटोकॉन्ड्रिया एक जेलीनुमा पदार्थ है जो कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन तथा केंद्रक के बीच में उपस्थित होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में प्रेजेंट होता है और यह एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है। तो यह जेली लाइक सब्सटेंस तो होता नहीं है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, यह एक झिल्ली नहीं होता है। ठीक है, यह जो होता है इसमें डबल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, डबल मेम्ब्रेन होता है और इसमें जो होता है अंदर वाला जो पार्ट होता है कुछ ऐसे करके स्पाइरल होता है। ठीक है, और इसी में, इसी को हम लोग पावर हाउस भी बोलते हैं क्योंकि एनर्जी इसी में स्टोर रहता है, तो ये गलत हो जाएगा। अगला है माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडीज, राइबोसोम आदि केंद्रित झिल्ली में उपस्थित होते हैं। मतलब माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडीज और राइबोसोम जो है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, तो ये भी गलत हो गया। ये प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में जो साइटोप्लाज्म होता है उसमें। अगला है nuclear membrane surrounding the nucleus is porous allowing the movement of material. Nuclear membrane या प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है, सेल मेम्ब्रेन, वो क्या होता है, वो पोरस होता है, उसमें छिद्र होता है, तो सही बात है, और वो अलाउ करेगा अपने हिसाब से, सिलेक्टिव होता है। ठीक है, जिसका साइज कम होगा उसको आने देगा, जिसका साइज बड़ा होगा उसको नहीं आने देगा।
अगला है nuclear membrane is made up of thread like structure called chromosomes. Nuclear membrane जो होता है वह क्रोमोजोम से बना होता है और क्रोमोजोम्स का स्ट्रक्चर क्या होता है, थ्रेड लाइक, गलत हो जाएगा। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है क्रोमोजोम से नहीं बना होता है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, तो पहले ही चुन लिए हम लोग, तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। इस सब का थ्योरी हम एनसीईआरटी में, जो एनसीईआरटी सीरीज है उस सब में पढ़ा रहे हैं, तो उसको देखते जाएगा, सब चीज़ आपका क्लियर होते जाएगा, ठीक है। अगला है which of the following represent correct matching set, ठीक है। करेक्ट मैचिंग सेट आपको बताना है। तो देखिए ये क्वेश्चन कल कल हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। प्रोटोजोआ क्या होता है, मलेरिया, ठीक है। और बैक्टीरिया से क्या बनता है, मेडिसिन बनता है, ठीक है। और वायरस जो होगा, ठीक है, इसी से चुन लीजिए, बी से बी से वन हो जाएगा, बी का वन, तो देखिए यहीं पे आ जाएगा, बी का वन, और सी का हो जाएगा फोर, सी का हो जाएगा फोर, और ए का हो जाएगा टू, ठीक है। वायरस से हम लोग का क्या होता है, सर्दी खांसी सब होता है, चिकन पॉक्स होता है, पोलियो होता है, ठीक है। तो ए का हो गया टू, और डी का जो है ये जो है गेहूं में जो रस्ट होता है, रस्ट बीमारी किसके कारण होता है, फंगी के कारण। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है is the largest gland in human body. तो सबसे बड़ा जो बड़ा ग्लैंड होता है वो क्या होता है, लीवर होता है। बाइल जूस को कौन स्टोर करता है, मतलब पित्त रस को कौन बनाता कौन है, लीवर, और स्टोर कौन रखता है, तो स्टोर रखता है गोल ब्लाडर, ठीक है। तो गोल ब्लाडर हो जाएगा। और अगला करा breaks down starch into sugar, ठीक है। स्टार्च को शुगर में कौन तोड़ता है भाई, ठीक है, तो वो तोड़ता है सैलीवा, जिसको लार बोलते हैं, ठीक है, सैलीवा, गोल ब्लाडर, लीवर। और कौन कंट्रोल करता है शुगर लेवल को, तो शुगर लेवल को कंट्रोल करता है कौन, पेनक्रियाज। तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह हम लोग 27 जनवरी 2023 का जो पेपर हुआ था मैथ और साइंस का पेपर टू, उसके हम लोग साइंस के क्वेश्चन को कंप्लीट कर चुके हैं। इस तरह आपको पूरा 2023 वाला और मतलब 2022 में जो एग्जाम हुआ था उसका कुछ पेपर दिसंबर में हुआ था, कुछ पेपर जनवरी में हुआ था, सारे पेपर को हम लोग कर लेंगे। फिर आपको 2021 का पेपर भी करा देंगे, उसके बाद कोई पेपर आपको करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो साइंस से इस तरह आपका एक लेवल बन जाएगा। और एनसीईआरटी जरूर फॉलो कीजिए क्योंकि ये सारा क्वेश्चन एनसीईआरटी पे बेस्ड है, ठीक है। दोस्तों अभी तक अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको साइंस मैथ से रिलेटेड Ctet का जितना भी है पेपर, सब पेपर को करवा देंगे, जिससे आपका एक बेस मजबूत हो जाएगा। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।